हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। डेस इन्वेस्टर, हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं Tata Power Limited है। सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड से इसमें मैं आप लोगों को लगातार यूट्यूब पे मॉनिटर और इसका जो निकल के आ रही है राय वो हमेशा अपडेट करता रहा हूँ। तो क्वार्टर टू के नतीजे भी पहले ही आ चुके हैं, हम लोगों ने डिस्कस भी कर रखा है और अभी जो इसमें रैली बनी हुई है वो काफ़ी शानदार है और हम लोगों का जो टारगेट्स था वो भी हिट हो रखा है। तो अब नेक्स्ट TARGET के ऊपर थोड़ी चर्चा करेंगे, चार्ट के ऊपर अपडेट लेंगे, कोई खबर चल रही है तो उसको भी जानेंगे। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिन लोगों ने यूट्यूब पे ज्वाइन कर रखा है उनका बहुत बहुत thank you. अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन के बगल में ज्वाइन का बटन है, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। चलिए समझते हैं इसके कैसा अभी कंडीशन है। तो ट्रेस two hundred forty seven rupees thirty five पैसे के आ रखा है अराउंड। अब जो इसके नेक्स्ट नतीजे आने हैं वो फरवरी थ्री को है। अर्निंग पर शेयर कंपनी के बेहतर है, मार्केट कैपिटल अच्छी है, डिविडेंड यील्ड भी जो परसेंटेज है वो zero point seven six percent रही है, प्राइस अर्निंग रेशियो भी सही चल रहा है सेक्टर वाइज। और आपको जैसा कि पता ही है कि कंपनी बहुत सारे जो सोलर के प्रोजेक्ट्स है उन पे वर्क कर रही है और लगातार उस फील्ड में ग्रोथ पे ग्रोथ किए जा रही है। तो उसी को समझेंगे हम लोग इसमें। बाकी इसमें देखिए ड्रेस और तो कोई इतना कुछ अपडेट नहीं है, बाकी ऑलरेडी मैंने आपको जितनी भी खबरें थी सबका अपडेट कर रखा है। आपको यहाँ पे बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। ये देखिए हम लोगों ने Tata Power को बहुत बार डिस्कस कर रखा है। आप ये पुराना डाटा देखेंगे वहाँ पे हम लोगों को इसमें दिखेगा कि कितने बिलो बिलो प्राइस पे ये शेयर के प्राइस शेयर जो है trade कर रहा था। तो अभी इसके नतीजे समझते हैं पहले और उसके बाद हम लोग आगे फिर बात करेंगे। तो यहाँ पे ट्रेस मार्केट कैपिटल 74,000 से ज़्यादा की है, मतलब एक अच्छी मार्केट कैपिटल आ जाती है। बुक वैल्यू जो है वो 66.6 की है, बुक वैल्यू से अब अप trade कर रहा है शेयर। यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ, सेल ग्रोथ जो पिछले 12 महीने की है वो बहुत बेहतरीन रूप से बढ़ी हुई दिखाई देगी आपको, क्योंकि उसमें भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ है। हाई प्राइस की बात करें तो 270 रुपीज़ तक गया था। प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है इसमें 46.9 है, बाकी लोगों की भी होल्डिंग इसमें अच्छी है, मतलब एफ I S और डी I S की। तो अभी चेक कर लेते हैं, मैं आपको उसका भी अपडेट कर देता हूँ। शेयर होल्ड बाकी इसका क्यू ऑन क्यू बेसिस पे देखा जाए ट्रेस तो वहां पे आपको दिखेगा कि जून से जो सितंबर के नंबर हैं वो 7.79% की उसमें भी ग्रोथ है। फेस वैल्यू की बात करें तो इसका 1 है।
बाकी चीज़ें इसमें नॉर्मल नज़र आती है। आइए हम लोग डायरेक्ट समझते हैं इसके क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स को कि कैसे नतीजे थे। तो ट्रेस यहाँ पे आपको दिखेगा कि जो सितंबर का नंबर है और जून का नंबर है, उसके बाद वापस से हमको लास्ट ईयर के भी नंबर से कंपेयर करना है। तो पहले हम लास्ट ईयर से चेक कर लेते हैं। तो लास्ट ईयर देखेंगे आपकी ट्रेस ऑपरेटिंग से जो कंपनी का प्रॉफिट है वो काफ़ी बड़े स्तर पे हुआ था। यहाँ पे थोड़ा कम प्रॉफिट हुआ है, आपको दिखेगा कि सितंबर 2020 में यहाँ पे ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट हुआ था इस बार के मुकाबले पर। आप ट्रेड्स यहाँ पे नेट प्रॉफिट में आएंगे, वहाँ पे आपको दिखेगा कि कंपनी जो है जो प्रॉफिट में है इसमें लगातार आपको यहाँ से आप डाटास देखिए इसके, इसमें ग्रोथ है। एक बार बहुत बेहतर चला गया था इसका मार्च 2020, ठीक है। तो उसके बाद के आपके नंबर देखेंगे वापस से इसने पेस पकड़ लिया है, मतलब ग्रोथ की राह पे आगे बढ़ गई है कंपनी और इस बार 422 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर से भी बेहतर है। और क्योंकि लास्ट क्वार्टर देखिए इसका जो आपको दिखेगा ट्रेस की अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था कंपनी को, क्योंकि खर्चे कम हुए थे और प्रॉफिट बिफोर टैक्स के नंबर जो थे वो बहुत ही बेहतरीन थे। पर कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी बड़े स्तर पे 55% टैक्स पे किया था, तो उसकी वजह से इसका जो नेट प्रॉफिट था वो 391 करोड़ का था, जो कि एक बेहतर नंबर आ ही आ ही जाता है। बट हाँ, इस बार के नंबर पिछले बार से भी उसमें भी ग्रोथ है। तो इस हिसाब से नंबर है ट्रेस कंपनी अभी भी ज़बरदस्त है, पोटेंशियल्स रखती है कि 1000 अप जाए, 2000 अप जाए, मतलब इतनी ज़्यादा कैपेसिटी इसकी ग्रोथ की जो पोटेंशियल्स है वो नज़र आती है। यहाँ पे ट्रेस आपको और भी चीज़ें मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि आप इसके पुराना डाटा जाएंगे तो वो कंपनी का जो बैकग्राउंड होता है, ग्रोथ होता है, वो चीज़ समझ में आएगा आपको कि लगातार इसमें देखिए ग्रोथ आपको दिखाई देगी। बीच में नेगेटिव भी हुआ था डाटा, वापस से इनके पास अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिल गया, अच्छा खासा वर्क हो गया कि किन पे ग्रोथ करना है, और उसके बाद से वापस कंपनी अच्छे पेस में है, अच्छी ग्रोथ में है। तो इस हिसाब से ट्रेस इसके नतीजे काफ़ी बेहतर हैं, कैश फ्लो तो बेहतर रहता ही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। तो ट्रेस यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हम लोग अगर चेक कर लेते हैं तो यहाँ पे 46.86% पर यहाँ पे आपको दिखेगा कि यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग इंक्रीज हुई है, जो कि एक अच्छी बात है। यहाँ पे एफ आईज और डी आईज की भी होल्डिंग के नंबर बेहतर हैं। पब्लिक की होल्डिंग जो है वो थोड़ी कम हुई है 21.64%। जैसे जैसे प्राइस बढ़ता रहता है, कंपनी ग्रोथ करती रहती है, पब्लिक लोगों को समझ में ही नहीं आता है कि रखना चाहिए या नहीं। मैं तो कहता हूं कि वही टाइम होता है जब देखिए इसके प्रमोटर्स भी अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज कर रहे हैं, मतलब कंपनी ग्रोथ करने वाली है। फॉरेन के इन्वेस्टर जो कि बड़ी मात्रा में पैसे लगाते हैं किसी कंपनी में, वो बहुत बेहतर कर रहे हैं। अपने जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर हैं वो भी बहुत बेहतर तरीके से कर रहे हैं। फिर एक जो रिटेल इन्वेस्टर है, जो जैसे कि जिसमें इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट करने वाले आ जाते हैं, जैसे कि हम लोग जैसे, कि किसी ब्रोकर के थ्रू अकाउंट खोल रखा है और उसके बाद इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनकी होल्डिंग कम हो रही है। इसका मतलब समझ जाइए कि कंपनी और ज़्यादा ग्रोथ करने वाली है, क्योंकि लोगों का ऐसा ही रहता है, क्योंकि अमेच्योर इसमें बहुत ज़्यादा लोग हो जाते हैं। तो अभी देखिए ट्रेस, इसमें जो दिखेगा आपको कि इसमें अभी जो बाई की पोजीशंस थी, मैंने आपको जो TARGET दिए थे वो हिट हो चुका है two hundred forty two rupees ninety पैसे वाला। तो अभी इसके ऊपर देखिए ऑलरेडी ये शेयर जा रखा है और हमको जो टू हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड आज क्लोजिंग चाहिए, अगर उसके ऊपर क्लोजिंग हो जाती है तो बेहतर है। और जो हम लोग नेक्स्ट TARGET फॉलो करके अब चलने वाले हैं वो टू सेवेंटी फाइव का है। पर यहाँ पे आपको दिखेगा कि आर वन उससे पहले एक बन रखा है, तो हम लोग इसको और अपडेट कर लेते हैं, उसको टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स का TARGET लेके आते हैं। और जो सबसे बड़े पे TARGET रहते हैं उनको और थोड़ा टू थ्री हंड्रेड ट्वेंटी तक वो चला जाता है। इस हिसाब से आप इसमें लॉन्ग व्यू रख के चलिए। अब बात कर लेते हैं अगर आपको खरीदना है तो खरीदने के लिए कौन सा जोन इस टाइम पे बेहतर आता है। तो इसमें आपको दो सौ बीस से लेके ट्रेस यहाँ पे दो सौ इकतीस तक आपको एक अच्छा जोन यहाँ पे मिल जाता है खरीदने के लिए। आप इसके अराउंड बाई कर सकते हैं। अगर आपका long term व्यू है तो आप किसी भी प्राइस पे जा सकते हैं, क्योंकि कंपनी इतना बेहतर है और इतना अच्छा पोटेंशियल रखती है, फाइनेंशियल कंडीशन ग्रोथ है, हर प्रोजेक्ट जो है वो फ्यूचर को देखते हुए है, तो जाहिर सी बात है वहां पे भी कंपनी ग्रोथ करने वाली है। तो यही टोटल अपडेट था Tata Power पे। थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो, मिलता है आपको नेक्स्ट एक साथ नेक्स्ट वीडियो में।